एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आपको ग्रामर और ट्रांसलेशन के वीडियोस मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त Prabhat Kumar Singh, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Junior English Grammar के Ex 9 को। चलिए तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इसमें करना क्या है। तो encircle all the adjectives in these sentences, यानी एडजेक्टिव चैप्टर में आपने जितने भी पढ़े होंगे 10 काइंड्स इसमें दिए हुए हैं, वो दसों काइंड्स यदि आपने पढ़ लिए हैं तब, हालांकि ये एक्सरसाइज स्टार्टिंग में दिया हुआ है इसलिए मैंने जो है वो 10 के वीडियोस पहले डाले हैं, फिर एक्सरसाइज 10 के, फिर 9 के, क्योंकि पहले तो हम पार्ट बाय पार्ट सबको पढ़ लेंगे तब ना ऑल आ जाएगा। और इसी प्रकार का आपको एक्सरसाइज 11 में भी है। चलिए तो हम लोग यहाँ पर सीधा शुरू करते हैं और पहला में हो जाएगा आपको गुड। हालांकि इसमें काइंड्स बताना नहीं है, बट मैं आपको और अच्छा आपका रिवीजन हो जाएगा इसलिए मैं बता देता हूँ, ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है। इसी प्रकार से आपको ओल्ड भी जो है वो सेकंड में, वह भी आपको एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है। यही नहीं, आपको काइंड भी जो है वो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है, इनसे गुण का बोध होता है। 3 में जो है ब्लैक, वह भी आपको एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है, क्योंकि रंग रूप गुण अवगुण है ना, ये सब आपको क्वालिटी में आता है। आगे बढ़ते हैं नंबर 4 में, इसमें ब्रेव और क्रूएल जो है यह भी आपको एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है, यानी गुणवाचक विशेषण है। और नंबर 5 में आ जाइए तो इसमें हो जाएगा मच, है ना, मच जो है वो आपको क्वांटिटी है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है, मात्रा बतला रहा है। मनी का, मनी के जो है अनकाउंटेबल है, उसके पहले मच लगा हुआ है। आगे बढ़ेंगे, मनी मन अनकाउंटेबल है, ये मैं बता चुका हूँ आपको पिछले एक्सरसाइजेज में, आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को ज़रूर देख ले। चलिए फिर आ जाइए 6 में, इसमें भी आपको सम है केवल एडजेक्टिव में, और ये सम जो है मैं बता देता हूँ, सम जो है वो आपको एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी ही होगा, क्योंकि इसके बाद मिल्क है, मात्रा बतला रहा है। 7 नंबर में आपका एडजेक्टिव हो जाएगा ए लॉट ऑफ, ठीक है, ए लॉट ऑफ में जो है यह भी आपको एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है, क्योंकि शुगर को हम नहीं गिन सकते हैं। उसके बाद आपको जो है अगले में है 8 नंबर में एनफ, है ना, एनफ माने पर्याप्त होता है। यहाँ पर भी आपको मैं बता दूं एनफ भी आपको एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है, मात्रा बतला रहा है। 9th में आपको लिटिल हो जाएगा, है ना, और लिटिल आपको क्या कहते हैं एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी हो गया। इसमें भी गुण दोष बतला रहा है ना कि ये छोटा है, बड़ा है, लड़का लिटिल है कि नहीं लिटिल है, तो इसलिए निश्चित रूप से यह जो है यह भी आपका क्वालिटी क्वालिटी। हालांकि मैंने फिर मैं फिर बताना चाहूँगा कि इसमें ये नहीं कह रहा है कि कौन सा कौन प्रकार है, मैं आपके सुविधा के लिए, आपके रिवीजन के लिए बता रहा हूँ। नंबर 10 में हो जाएगा ऑल और वन, है ना, ऑल हो जाएगा आपको, उसके बाद मेन है इसलिए एडजेक्टिव ऑफ नंबर, और वन जो है वह भी एडजेक्टिव ऑफ नंबर है। वन भी है, याद रखेंगे गिनती वाला 1 2 3 4 5 जो है वह भी एडजेक्टिव होता है, और first second third fourth fifth six जो होता है वह भी आपको एडजेक्टिव होता है। इसके बाद आपको जो है आ, एक ऊपर में, हाँ एक ऊपर में नाइन नंबर में वापस आ जाइए, नो भी होगा, है ना, नो, ठीक है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हो जाएगा, और क्योंकि अगले इलेवन में भी आपको नो हो जाएगा, ठीक है, तो ये नो भी आपको एडजेक्टिव में होता है। अब क्या है कि ऊपर में नो कौन सा एडजेक्टिव ऑफ मैंने बताया आपको क्वांटिटी है, लेकिन नम, इलेवन नंबर में एडजेक्टिव ऑफ नंबर हो जाएगा, क्यों, इसके बाद गिनने वाला पेंस है, ठीक है, मैंने नो को छोड़ दिया था। एक बात बता दूं, इसलिए भी वहाँ पर ध्यान से निकल गया क्योंकि नो दो चीज़ में आता है, एक एडवर्ब भी होता है नो और एडजेक्टिव भी होता है। तो यहाँ एडजेक्टिव का काम कर रहा है, जहाँ जो काम करेगा वहाँ उसी के अकॉर्डिंग उसको लेंगे। आज ये ट्वेल्व नंबर में आपको हो जाएगा मेनी और ये हो जाएगा एडजेक्टिव ऑफ नंबर। थर्टीन में आ जाइए फ्यू और ये भी हो जाएगा आपको नंबर, है ना, क्योंकि इसके बाद हॉर्सेज गिनने वाला है। और फोर्टीन में आपको जो है एनी हो जाएगा एडजेक्टिव और ये एनी हो जाएगा आपको एडजेक्टिव ऑफ नंबर। उसके बाद बढ़ते हैं फिफ्टीन में आपको ब्यूटीफुल हो जाएगा, ठीक है, और टू हो जाएगा। ब्यूटीफुल क्या होगा तो एडजेक्टिव ऑफ सॉरी क्वालिटी है, और टू क्या है तो ये गिनने का काम कर रहा है, इसलिए एडजेक्टिव ऑफ नंबर है। इसी प्रकार आज ये सिक्सटीन में फोर्थ हो जाएगा और टॉल हो जाएगा। अभी फोर्थ के बारे में मैंने बताया ही था कि वन टू थ्री फोर यह भी एडजेक्टिव होता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ यह भी एडजेक्टिव होता है, तो इसलिए यह एडजेक्टिव ऑफ नंबर है और टॉल जो है वो गुण का बोध बदला रहा है। सेवनटीन में आ जाइए, रिच है और ए लॉट ऑफ है। रिच जो है वो अमीर जो है वो गुण बतला रहा है, इसलिए एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है, जबकि a lot of adjective of number है। एटीन नंबर में आ जाइए, फ्यू हो जाएगा और कोल्ड हो जाएगा, ठीक है। ये फ्यू जो है वो आपको एडजेक्टिव ऑफ नंबर है, जबकि कोल्ड जो है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है। और नाइनटीन में आपको मेनी हो जाएगा, है ना, और मच हो जाएगा। याद रखेंगे इसमें नो बिल्कुल नहीं होगा, क्यों नहीं होगा बताता हूँ। चलिए पहले मेनी जो है वो आपको क्या हो गया तो एडजेक्टिव ऑफ नंबर हो गया। यहाँ नो क्यों नहीं होगा क्योंकि नॉलेज नाउन है, नाउन के पहले जो लगता है वो एडजेक्टिव होता है मच, और जो एडजेक्टिव के पहले लगता है वो एडवर्ब होता है। यानी यहाँ पर जो नो है वो क्लियर है कि वो एडवर्ब है, ठीक है। यहाँ पर केवल मच होगा और मच जो है यहाँ पर क्वांटिटी होगा क्योंकि नॉलेज जो है नहीं गिनने वाला है। ट्वेंटी में आपको हो जाएगा नॉटी और फ्यू। नॉटी ये गुण का बोध है इसलिए एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है, जबकि फ्यू जो है एडजेक्टिव ऑफ नंबर है क्योंकि फ्रेंड्स गिनने वाला चीज़ है तो इसलिए एडजेक्टिव ऑफ नंबर है। इस प्रकार से उम्मीद करता हूँ कि आपका ये चैप्टर, ये एक्सरसाइज आपका क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करें। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि ऐसे वीडियोज़ आपको मिलते रहें। और हाँ, बेल आइकन भी प्रेस कर दे, नोटिफिकेशन में ऑल कर दे, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के जो वीडियोज़ है वो आपको आसानी से मिल सके। इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching, have a very very nice day.